हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम बैक्त मैं चैनल अम्रिती पैशनमिला, आज की वीडियो में हम लड़ू को पाजी के लिए यह वुले जम सूट बनाने वाले हैं, एकदम सिंपल और आसान तरीके से मैंने इसे बनाया हुआ है, और वीडियो में मैं आपको दो नंबर के काना को पह कुक्etак करेंगे एक नंबर को बहुत खाल आ जाएगा आपके सामने देखंगे के दो नंबर को पहनہे हुआ हुआ है, इसलिए मैंने आपको इसे दो नमबर को पहना के दिखाया है, मेरे पास सभी साइज के काना जी है, तो एक नमबर को पहना के दिखा, एक नमबर को तो बहुत अच्छे से आ जा रही है, और दो नमबर को भी देख लिए आपके सामने ही है, इन्हें भी बहुत अच्छे से आ वीडियो में फोड़ा सा इसका लग रहा है बट यह राड बहुत ही उबसूरत सा है तो वीडियो स्टार्ट पहले अगर आपने अभी तख चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में बेल आइकन को प्लिस करके प्लिक करें जिसे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिती रहे और अगर आपने मुझे अभी तख इंस्टागां पर फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहां पर फॉलो करिए मेरा इंस्टागामेंडर है अम्रितीफसनलाफिफ्टी अपर लिंक आपको डिस्क यहां पर हम इस तरह से एक नोट लगाके लूप बनाएंगे अब इसमें अपने हुप को डालना है और यहां पर हमें चेन बनानी है देखें एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आर्ट, नो, दस हमने यहां पर दस चेन बनाई है इसी तरह से हम यहां पर टोटल 25 चेन बनाएंगे चले यह बना लेते हूं दस बन गई है 15 और बना लेती हूं फिर आगे बताऊंगी क्या करना है हमने यहां पर 25 चेन बनाई अब देखें एक चेन है हमारे हुक में है इसके बाद हम एक, दो, दो चेन और चोड़ेंगे और तीसरी चेन में हम इस तरह से करके दे तीन से दो और दो से एक कर दिया फिर हमने यहां पर इस तरह से किया यहां पर नेक्स चेन में डालेंगे पीछे से फंदे को निकाला तीन फंदे हैं तीन से दो और दो से एक कर दिया इस तरह हम यहां सभी चेन में एक बनाएंगे चले बना लेती हूं फिर आगे अब देखिए यहां पर जो हमारी फॉस्ट चेन दिख रही है इसमें अपने हूंक को डाला और यहीं से अब हम डबल क्रोश या बनाना स्टार्ट कर लेंगे बहुत एज़ी है कास्स बहुत आसान तरीकी से मैं बना सकते हैं कोई दिकत नहीं होगी तेखें तीन फंदें हैं तीन से दो और दो से एक कर दिया फिर हम यहाँ पर अपनें यह पूरी रो बुन के कम्प्लीट करेंगे चले करते हूं पिर आगे बताओंगे क्या करना है यहाँ पे हमने यह दो रो कम्प्लीट कर दिया, अब फॉर्ड रो आप देखिए किस तरह से बुनना है, इस तरह से एक, दो, दो चेन बनाई, ऐसे करेंगे, अब देखिए फॉर्स चेन में ही डालेंगे, और फंदे को निकाला, तीन फंदे हैं, तीनों को हमने एक साथ उता इसे करके हम यहां सभी चेन में एक बार हाफ दूबल क्रोश बनाएंगे, चले बना लेती हूं फिर आगे बताऊंगे क्या करना है, यह देखिए हमारा हो गया है, अब हम यहाँ पे इसे टर्न करेंगे, अब हमने यहाँ पे स्टार्टिं किया था पचीस चेन से, जब आप अब यहाँ पे अगली चेन से हम अपना दूसरा डबल क्रोश बनाना शुरू करेंगे, देखिए दूसरा हो गया, यह हमारा तीसरा हो गया, गेच चौथा हो गया, इस तरह हम टूटल यहाँ पे 12 डबल क्रोश बनाएंगे, चले बनाती हूं फिर आगे बताऊंगे क्या कर यह देखिए हमने यहाँ पे टूटल 12 डबल क्रोश बना ली, अब यहाँ पे इसे टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद हम देखिए इस तरह से एक, दो, दो चेन बनाएंगे और यहाँ पे हमें एक चेन का गयब देना है और नेक्स चेन में हमें डबल क्रोश बनानी है, बहुत आसानी से आप इसे बनाके complete कर लेंगे, यह देखें, यह इस तरह से मैं यहाँ पे इसे बुन रही हूँ, और जैसे हम यह अपना बुन रहें, सेम ऐसे हमें दूसरी साइड भी बुन लेना है, उसमें भी कोई change नहीं रहेगा, सेम ऐसे ही वो भी हमारा बुनेगा, यह देखें हमने बुन दिया, अब यहाँ पर यह लास्ट वाली चोड़के, और एकदम लास्ट वाली में बुन देंगे, यह हो गया, अब यहाँ पर एक चेन बनाके, और इसे कट कर देना है, यह देखें, यह हो गया, अब फिर हम इसे ऐसे टॉन करेंगे, और यहाँ पर हम इधर से अब बनाना सुरू करेंगे फिर से यहां पे हमें स्टार्टिंग में टोटल 12 डबल क्रोशिया बनानी है उसके बाद लास्ट वाली रो में हमारा कम हो जाएगा देखे दो चेन बनाया इसे भी डबल क्रोश ही मानते हैं इसलिए अगली चेन में बनाएंगे डबल क्र प्रेट कर दिया यह नीचे से अमारा दोनों पैर अलग हो गया बहुत असानी से देखें यह इस तरह से हमारी पैंट जो है वह बने की अब चले हम ऊपर वाला हिस्सा बना लेते हैं उपर वाला भी बहुत आसान ऐसे ही इकदम सिफपल है वह भी अब देखिए यह हमारा से सेंटर से ऐसे उपर आएंगे यह सेंटर है एक दो तीन तीन चैन इतर से हम सुरू करेंगे टोटल छे चैन हमें यहां पर बुननी है देखें एक दो दो चैन बना ली यह भी हमारा एक डबल क्रोश्या ही माना जाता है अगली चैन में हम इस तरह से डबल क्रोश्या बुने यह तीन चेन में बुन दिया सेंटर से तीन चेन इधर हो गई और तीनी चेन इधर भी बुण जाएगी देखें यह एक हो गई यह दो हो गई और यह last तीन हो गई, टोटल छे हमने बुन दी चेन, अब हम क्या करना है इसे इसे टर्न आदा है اور टर्न करने सकते हैं इसे बनाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी आपको टोटल इधर भी हमारी अब फिर से चे हो गई फिर इसे टर्न करेंगे और फिर यहां पे छे बना लेंगे चलिए बना लेती हूं फिर आगे बताऊं क्या करना है यह दिखिए हमने आप अपनी तीसरी रो भी कप्लीट कर दिया है अब यहां पे हमारा चेंज होगा देखें क्या चेंज रहेगा एक और दो दो चेंज बनाई अब देखिए इस तरह से यह फॉर्स चेन में एक बार हो गया और यहां पे सेकेंड चेन में एक बार डबल क्रोशिया और फॉर्ट चेन में भी एक बार टो चारो डबल क्रोशिया को हम repeat करते रहेंगे यह इस तरह से यह देखें यह दोनों मैंने divide कर लिया आधा-धा एक साइड से हमारी दूसरी पट्टी जाएगी और एक साइड से हमारी दूसरी पट्टी जाएगी तो बस इसे हम इस तरह से थोड़ा लंबा कर लेंगे यह देखें मैं यहाँ पर divide करने के बाद तीसरी रो बून रहे हूँ और चौती रो बूनूंगे तो यह मेरा complete हो जाएगा चलिए बून देती हूँ फिर आगे बताऊंगे क्या कर लेंगे यह देखें हमने यहाँ पर एक, दो, तीन, चार चार रो बूनने के बाद कट कर दिया अब हमें इस बचे हुए आधे साइट पर बनाना है तो देखें यहीं से स्टार्ट करेंगे क्योंकि इधर भी हमें चार डबल क्रोश्या ही बिनानी है तो जहाँ पर यह बना हुआ है लास्ट वाला वहीं से स्टार्ट कर लेंगे यह इस तरह से यह देखें एकदम सिंपल है बहुत आसाने से आप बनाएंगे दो चेन बनाई एक हमारा डबल क्रोश्या होई गया उसके बाद बचे हुए तीनों में एक एक बार बुन देंगे एक यह दो और यह लास्ट तीन इस तरह से हमारा इधर भी चार हो गया डबल क्रोश्या अब इसे टर्न करेंगे कंदे पर हमारी चोली थोड़ी सी चोड़ी होती है तो इसलिए मैंने इसे इस तरह से बुन दिया और डिवाइट कर दिया जिसे पहनाने में एजी रहे और एक अठा है यह सब कुछ हमारा पैंट भी है जम सूट के जैसा मैंने बनाया है जिससे अगर किसी को बहुत जादा बुनाई कि छोटा साइज है तो इस तरह से भी बना के रख सकता है तो इसलिए मैंने दो रो बुन दी है दो रो और बुन के धर भी कट कर देती हूं तो यह हमारा कम्टीट हो जाएगा यह देखिए यह तो हमारा हो गया है अब इसमें हमें डोरी डालनी है जालना भी बताऊंगी उसके पहले आप कैप देख लें कैप के लिए मैंने यहां पर 18 चेन के अंदर डबल क्रोशिया बनाई है दो रो देखें एक और दो दो रो बुनी है थोर्ड रो जो है वह हमारी रही की हार्वड़ क्रोशे की इसलिए देखें दो चेन बनाएंगे फर्स चेन में डाला फंदे को निकाला तीन फंदे हैं तीनों को एक साथ उतार दिया फिर इस तरह से किया सेकेंड चेन में डाला फंदे को निकाला देखें तीन फंदे हैं तीनों को एक साथ उतार दिया इस तरह से यहां सभी चेन में के बार हाफ डोल कुरिशया बनाके कट कर लेंगे तो हमारी कैप के लिए भी रेडी हो जाए यह देखिए यह हमारा कम्प्रीट हो गया कैप के लिए और इसमें भी अब डोरी डालके से सिल देते हैं तो यहां सिंपल से चेन बनाई हुई है देखिए किस तरह से डालेंगे यहां पर ऐसे एक एक चेन में से निकालेंगे नॉर्मली एक दम और इसमें अपने हुप को फसाना है ऐसे करके और पकड़के खीश देना है यह देखें इसी तरह से हमें इसमें पूरे में डाल देना है है मैं अप्रोप कर सकते हैं तो अफर गर्वों किया आप है बस्त बना के सकते हैं एक। सिंपल और अप्सा बटाए हैं नहीं सिल लेते हैं इसे अब देखिए हम यहां पर से किस तरह से सिलेंगे यहां से हमें इसे डबल करना है डबल करने के बाद नीचे से एक और दो दो रो छोड़ने के बाद ऊपर से हम इसे सिलेंगे यहां से देखिए यहां हमें सिलना है इस तरह से ऊपर से थोड़ा से छोड़न तरह से इस तरह से सिल्थ हुए नीचे आएंगे i first यह हम इसे दूरी के साइड हु में इतना छोड़ दिया और नीचे के साइड हम ने दोर और छोड़ दी अब इसे करेंगे जोड आप को और अब हम यहां पे सिल देंगे यह इस तरह से बस आप देखिए कितना इजी है पहुत आसान तरीके से आप इसे बना सकते हैं यहीं पे हम नौट लगा देंगे अब यहीं से उन को हम इधर ले आएंगे ऐसे करके और इधर भी हमें सिलना है इसकी जो दूसरी वाले पैर ह वो भी सिल देंगे यह देखिए बहुत इजी है एकदम सिंपल और आसान तरीके से आप इसे बना सकते हैं बस इतनी ही हमें सिलाई यहां पे करनी है इसके बाद हमारी कैप रहेगी तो कैप भी हम सेम तरीके से सिलेंगे यह देखिए यहां पे इसे हमने सिल दिया बस हम डेड़ी हो गया है। अब हम कैब सिलेगे। देखे किस तरह से सिलना है। यहां पर इस ऐसे डबल करना है। डबल करने के बार सबसे पहले निची की साइड हम अच्छे से लोग करके सिलेगे। यहां 2-3 बार देखिए मैंने सिल दिया आप खुलेगा नहींगे और यहां से ऐसे simply एकदम उपर की साइड आ जाएंगे ऐसे सिलते हुए उपर आगे अब उपर की साइड भी हम इसे अच्छे से लॉक करेंगे यह देखिए 2-3 बार मैंने यहां पर भी लॉक किया यहां पर म करेंगे वहीं पर हमें सिलाई करते हुए चले आना है तो यह देखिए इस तरह से हम यहां पर आ जाएंगे यह यहां तक अब बस यहीं पर एकठा करके यह देखिए कठा कर दिया और यहीं पर एक दू बार और सिल के नॉट लगाके कट कर देखिए तो हमारी कैप भी बस यह हमारी कैप भी देखिए रेडी हो गई है आप सेम पलर के उन से सिलें जाता अच्छा रहेगा यह देखिए यह कैप आ गए यह मेरे अंगुठे में इस तरह से आ जा रही है यह देखिए हमने यह पर एकाना जी को पहना दी है दो नमबर एकाना को पहना हुई है इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें अब हमिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए हरे क्रिशना रादे रादे